बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ ये मज़ेदार सी मटर पुलाव की रेसिपी शेयर करने लगी हूँ। बहुत ही मज़ेदार बनेगी ये पुलाव। हमेशा की तरह आज भी आपसे यही कहूँगी, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आने वाली वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। के लिए हम पहले ड्राई फ्रूट को रोस्ट करेंगे। पैन में एक टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डाला है। अब इसमें हम थोड़े से काजू डाल देंगे, बिल्कुल थोड़े से पिस्ते डालेंगे, थोड़े से बादाम डालेंगे और थोड़ी सी इसमें किशमिश डाल देंगे और फ्लेम हमने बिल्कुल स्लो रखा है। इनको एक से डेढ़ मिनट तक के लिए हल्का सा हम रोस्ट कर लेंगे। इनको हमने एक से डेढ़ मिनट तक के लिए रोस्ट कर लिया था। अब इनको हम निकाल के साइड पे रख देंगे। इसी पैन में हम चार टेबल स्पून कुकिंग ऑयल और डाल देंगे। अब इसमें एक छोटे साइज़ का प्याज डाल देंगे। इसको हमने बारीक बारीक काट लिया था। इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे और इसको भी साथ ही प्याज के हल्का सा फ्राई कर लेंगे। प्याज और लहसुन को हल्का सा फ्राई कर लिए, गोल्डन से इसका कलर हो गया। अब इसमें हम एक कप मटर के दाने डाल देंगे और इनको चार से पाँच मिनट तक के लिए हल्की आंच पे हम फ्राई कर लेंगे। मटर के दाने गलने तक। अगर आपके मटर ना गले, थोड़े सख्त हों तो आप थोड़ा सा पानी डाल के इनको फ्राई कर लीजिएगा। थोड़ा सा इसमें हम नमक डाल देंगे, हाफ टी स्पून के करीब। नमक हम बहुत कम डाल रहे हैं क्योंकि हमने चावल बॉईल करते वक्त उनमें नमक सही से डाला है। मटर को हमने फ्राई कर लिया, ये गल गए हैं। अब इसमें हम बॉईल किए हुए चावल डाल देंगे। चावल मैंने बॉईल कर लिए थे नमक डालकर। चावल मैंने कच्ची बासमती ली है, आप सिला चावल भी ले सकते हैं बॉईल किए हुए। चावल डालने के बाद अब इनको हम दम देंगे। दम देने से पहले हम दो टेबल स्पून के करीब हम सोया सॉस डाल देंगे। वन टेबल स्पून विनेगर डाल देंगे। वन टेबल स्पून हम काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। अगर आप लाइट मिर्ची खाना चाहते हैं तो थोड़ी कम कर लीजिएगा, वैसे ये बिल्कुल सही है इन चावलों में। एक चम्मच हम चिकन पाउडर डाल देंगे। ये मसाले डालने के बाद ऊपर से हम रोस्ट किए हुए ड्राई फ्रूट डाल देंगे और इसको तकरीबन दस मिनट तक के लिए हम दम पे रख देंगे।
चावलों को हमने 10 मिनट तक के लिए दम पे रख दिया था और इनमें अच्छा सा दम आ गया है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब हम ढक्कन खोलने के बाद इनको मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद इनको हम सर्व करने के लिए डिश में निकाल लेंगे। और हमारी मज़ेदार सी ये मटर पुलाव बनकर तैयार है। ये थी आज की हमारी रेसिपी। इसके साथ ही इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो आप इसको लाइक कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।